राजधानी दिल्ली के अलग-अलग हिस्सों में हुई हलकी भारिश की चलते शनिवार को मोसम सुहान रहा इस दोरान अधिक्तम और नियूंतम तापमान में सामाने से 2-3 डिगरी सेल्सिस की कमी दर्च की गई मोसम इभाग का अनुमान है कि रविवार को भी अलग-अलग इलाकों में हलकी बारिश हो सकती है शनिवार को दिल्ली की ज्यादतर हिस्सों में सुबह से ही बादल च्छाए रहे हालाकि दिन चड़ने के साथ ही धूप भी निकलाई लेकिन बीच-बीच में बादल घुमड कर आते रहे इस दोरान जफरपूर, नजफगड और मयूर विहार जैसे इलाकों में हलकी बरसात हुई जिसके चलते लोगों को गर्मी से राहत मिली मौसम इभाग का अनुमान है कि रविवार के दिन भी बादल और हलकी बुंदाबांदी का ये सिलसिला बना रहेगा इस दोरान तापमान 35-26 निगरी सेलसिस के बीच रहने का अनुमान है आने वाले तीन दिनों में बारिश से माना जा रहा है कि दिल्ली में मानसून की बारिश शुरू हो चुकी है मौसम इभाग का अनुमान है कि राजधानी दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में बुधवार के दिन मध्यम से भारी बारिश हो सकती है पिछले गुरुवार के दिन दिल्ली में मानसुन की पहली बारिश हुई थी पहली बारिश के साथ ही दिल्ली के अलग-अलग हिस्सों में भारी बारिश दर्ज की गई थी मुसमी भाग का नुमान है कि अगले बुधवार के दिन भी ऐसी हिस्तिती देखने को मिल सकती है